हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ और आज मैं आप लोगों के साथ बहुत टाइम बाद ब्लॉग शेयर कर रही हूँ। मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं कितने टाइम बाद ब्लॉग डाल रही हूँ, बट आज मेरा मन किया कि मैं एडिटिंग करूँ। एडिटिंग करने में भी मुझे बहुत अजीब सा लग रहा है। तो मॉर्निंग का टाइम हो रहा था, मैंने यहाँ बच्चों के लिए बनाया था नाश्ते में चीला और ये मैंने बच्चों के लिए बना दिया है दूध का और बिस्किट का जो शेक नहीं बनता जो सुबह बच्चे दूध पीते हैं ना, तो इसमें थोड़ा सा बर्फ़ वगैरह डाल दो, बिस्किट डाल दो, बॉर्नवीटा डाल दो, तो अच्छा सा शेक बन जाता है और अच्छा भी लगता है पीने में। बच्चों को ऐसी चीज़ें अच्छी ही लगती हैं, आप लोगों को पता ही है। और उसके बाद यहाँ पे बर्तन भगवान जी के काफ़ी सारे हो गए थे, काम वगैरह मेरा सारा वैसे हो गया था, झाड़ू पोछे वगैरह का। और उसके बाद यहाँ पे मैं कर रही थी थोड़ा सा खाने की तैयारी दोपहर की, क्योंकि ना इस टाइम अगर आप एक बार किचन में घुस जाओ फिर उसके बाद आप काम करते रहो कंटिन्यू तो तो ठीक है, और नहाने के बाद आप किचन में आओ तो तो ऐसा लगता है यार पानी में मतलब फिर दोबारा से नहाना हो ही जाता है। इस टाइम ये हो रहा है अगर आप किचन में एक बार आए हो ना तो आपको दोबारा नहाने का मन करेगा, क्योंकि आप पूरे पसीने में नहा लेते हो। इस टाइम बहुत गर्मी हो रही है, बहुत ज़्यादा। किचन में खाना बनाते टाइम तो हालत ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने एक में रख दिया है दाल चावल और ये मैंने टमाटर का पेस्ट बना लिया है। सुबह जल्दी से हम बना लेंगे खाना। और ये मैंने बनाया थोड़ा सा दलिया बनाया बच्चों के लिए। तो चलिए, और आज है ना मैं बनाने जा रही हूँ फ़रे। आप लोगों ने फ़रे खाई होंगे, काफ़ी लोगों ने फ़रे खाए। इसकी रेसिपी मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। तो ये मैंने चने की दाल रात में भिगो दी थी, तो इसको मैं पीस लूँगी और ये पीस के इस तरीके से कुछ ऐसा पेस्ट बना लूँगी। और ये नेक्स्ट डे की वीडियो है, ये आज का दिन, आज संडे था और ये अभी जो व्लॉग दिखा था वो सैटरडे का था। तो आज मैं बनाने जा रही थी फ़रे। फ़रे बहुत दिनों से बच्चों का भी मन था खाने का। तो इस टाइम क्या है कि गर्मी में ना वैसे किचन में काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता, लेकिन वही है ना कि जब मन करता है तो बनाना भी पड़ता है। और इस टाइम बच्चों की चल रही हैं छुट्टियाँ, तो छुट्टियों में आप लोगों को पता ही है कि कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें खाने का मन करते ही। तो ये मैंने <coughs> चटनी बनाने के लिए यहाँ पे टमाटर, हरी मिर्च, धनिया और लहसुन की चटनी बनाई है। साथ ही साथ मैंने अपनी दाल को पीस लिया है और दाल में मैं मिलाऊँगी घर का पिसा हुआ नमक। घर के पिसे हुए नमक की जो रेसिपी है मैं आप लोगों के साथ पहले कई बार शेयर कर चुकी हूँ। इसको डालने के बाद ना आपको इसमें कुछ भी नहीं डालना होता है, क्योंकि ऑलरेडी इसमें सारी चीज़ें मिली होती हैं, जीरा, लहसुन, हरी मिर्च, धनिया और और भी हींग वींग सब सारी चीज़ें मिली होती है। बट इसमें मैं थोड़ी सी हींग फिर भी डाल दे रही हूँ ताकि स्वाद थोड़ा सा और अच्छा आ जाए। तो ये इसको हम अपने पेस्ट को अच्छे से मतलब मिक्स कर लेंगे और उसके बाद बनाएँगे हम फरे। इसके लिए मैंने नॉर्मली आटा गूँथ लिया है, जैसे कि हम रोटियों के लिए आटा गूँथते हैं। आटे में मैं कुछ भी नहीं मिलाती हूँ। आप लोग किस तरीके से फरे बनाते हैं? वैसे ना ये यूपी के जो लोग होते हैं उनकी ना मतलब उनकी ये फेवरेट डिश होती है, बट मैंने तो शादी से पहले ये कभी भी नहीं खाए थे। तो यहाँ पे मैंने आके बनाने सीखे हैं, तो अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। बस ये आपको पेस्ट बना लेना, ये पेस्ट है ना ऐसे खाने में भी अच्छा लगता है।
और उसके बाद यहाँ पे पूरी अलमारी का इतना बुरा हाल हो रखा था। इसमें ना कुछ फटे वगैरह कपड़े भी थे तो आज मैं उन सारे फटे कपड़ों को भी निकालूँगी। अभी सब लोग है ना, मैं बताऊँ, सो रहे हैं मतलब हमारे घर में आज संडे है ना तो शौर्य भी सो रहा है और मम्मी तो खैर दुकान पे चली गई तो अभी टाइम ज़्यादा नहीं हुआ है। तो मैंने कहा चलो आज इस अलमारी को भी ठीक कर देती हूँ। तो इस अलमारी के सारे मतलब जो भी जितने भी बॉक्सेस हैं, इनको सारे कपड़ों को मैं अच्छे से लगाऊँगी। अच्छे और इसमें से जो भी फटे पुराने कपड़े हैं ना, उनको सबको निकाल दूँगी मतलब दरी वगैरह वालों को दे दूँगी। तो ये हमारी अलमारी भी सही हो गई है और अब मैं जान, जाऊँगी, इसके बाद बनाऊँगी फरे। ये भी काम एक बहुत हो जाता है। बच्चे घर में होते हैं ना तो एक कपड़ा निकालते हैं और चार बिगाड़ते हैं। उसके बाद मैं आ गई थी नीचे और उसके बाद मैं आ गई हूँ नीचे। यहाँ पे मैंने आटा मैंने नॉर्मली गूँथ लिया था और किचन की तरफ़ आप बिल्कुल भी ध्यान मत देना। जब फरे बनते हैं ना तो थोड़ा सा मैसी मैसी सा, आप वैसे किचन में कोई भी अगर ऐसा काम करो ना तो थोड़ा मैसी मैसी किचन हो ही जाता है, क्योंकि किचन है छोटा, स्लिप भी छोटी पड़ जाती है। तो इस वजह से यहाँ पे मैंने इस तरीके से एक बड़ी सी रोटी बेली और उसको ना ग्लास की हेल्प से कट कर लिया। यहाँ पे मैंने भगोने में पानी गर्म होने रख दिया। इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, बस ज़्यादा कुछ भी नहीं डाला है मैंने, थोड़ा सा ऑयल डाल दिया ताकि ये जो फरे हैं एक दूसरे में चिपके ना। और ये देखिए मैं इसको फटाफट से रोटी को बेल लूँगी। पतली पतली सी रोटियाँ बेलने के बाद मैं यहाँ पे इसको ना इस तरीके से कट कर लूँगी और कट करने के बाद यहाँ पे तो बस इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया और इसमें मैं मसालों को भरती जाऊँगी। एक बार के फरे मैंने उबलने के लिए रख दिए हैं और ये देखिए इस तरीके से मैं बस बंद कर दूँगी इसको। और एक बार के तो हमारे बन चुके हैं। किस किस को टेस्टी लगते हैं चटनी के साथ तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसके बाद ये देखिए हमारे जो फरे हैं वो उबल चुके हैं और इसको ना मैं छलनी में निकाल लूँगी ताकि ना इसका जो पानी वगैरह है वो निकल जाए और ऊपर से ना ये जो भाप वगैरह से ना इसका जो ऊपर पानी है ना वो सारा सूख जाए। खाने में बहुत ज़्यादा यमी लगते हैं और इससे क्या है ये हेल्दी भी होते हैं, मतलब अनहेल्दी नहीं है क्योंकि ये मैदा के नहीं है, आटे के हैं। और अभी हम इसको ना तेल में फ्राई कर देंगे। तो तेल में फ्राई करने के बाद तो आप इसको मोमोज़ बोल सकते हैं, मतलब मोमोज़ मोमोज़ तो खैर अब मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। पहले मुझे मोमोज़ अच्छे लगा करते थे बट अब मुझे मोमोज़ बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे बस मैं इसको आ, फिर दोबारा से उबलने के लिए रख दे रही हूँ और इसको कर दूँगी फ्राई। आज बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि सारी चीज़ें बच्चों की पसंद की बना दी थी मैंने। और अभी इस टाइम पे ना मेरे पास स्टिचिंग का काम थोड़ा सा कम आ रखा है तो इसलिए मैं बच्चों की पसंद के खाने पीने बना देती हूँ। और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, हमारे घर पे ना एक कबूतर ने कुछ दिन पहले दिए थे अंडे। तो अंडे देने के बाद उसमें आठ दस दिन तक तो अंडे रखे रहे। वैसे मैं भगा रही थी उसको, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो यहाँ पे अंडे रखने वाला है और उसने अंडे यहाँ पे दे दिए और फिर मैंने अंडे हटाए नहीं तो उसमें से सत्रह अठारह दिन बाद ये बच्चे निकले हैं छोटे छोटे से। अब जब तक ये बड़े नहीं हो जाएँगे तब तक मैं इनको नहीं हटाने वाली। तो यहाँ पे मैंने इनके लिए रख दिया है गेहूँ और चावल, वो पानी भी रख दिया है। तो सुबह शाम मैं रोज़ इनको देखती हूँ ताकि ये जल्दी से बड़े हो जाएँ और उड़ के यहाँ से चले जाएँ। तो अभी इनकी आँखें नहीं खुली हैं, लेकिन सही में कबूतरी, जो कबूतर, कबूतरी है वो इनका बड़ा ध्यान रखती है। और पहले कबूतरी हम लोगों से डरती थी कि कहीं हम मारे ना, लेकिन हम सुबह शाम चढ़ के देखते रहते हैं यहाँ पे। ये ना जो हमारी अलमारी है ना, अलमारी के ऊपर मैंने कूलर का ये बॉक्स था वो रखा हुआ था, उस बॉक्स के ऊपर दिए हुए हैं। तो मतलब बच्चे सभी के बहुत प्यारे लगते हैं, बहुत ही प्यारे से, बहुत ही छोटे से, बहुत ही क्यूट से लग लग।
और उसके बाद यहाँ पे शौर्य की छुट्टियाँ पड़ चुकी हैं तो शौर्य अपना हॉलीडे होमवर्क फ़ोन में से देख रहा है और कर रहा है। तो अभी इस टाइम आप बच्चों के हॉलीडे होमवर्क का भी अगर आप लोग बच्चों के साथ नहीं लगेंगे तो बच्चे बिल्कुल भी काम नहीं करने वाले।
आ रही हूँ अभी रुक जाओ। आ रही हूँ मैं रुक जाओ।
सो यहाँ पे देखिए इनकी छुट्टियाँ क्या पड़ गई, ये लोग मुझे परेशान करने लगे हैं फिर से।
गेट खोल दो गेट। गेट खोल दो नहीं दोनों जने पिटोगे मैं बता रही हूँ।
सारा दिन लड़ाई झगड़ा ये सब चीज़ें इनमें होती रहती हैं।
परी गेट खोल दे जल्दी से। ये दिखेगा भी तो ना लोगों को कि क्या नाम है तुम कितना परेशान करते अभी रुक जाओ फटाफट गेट खोलो।
मतलब नीचे लड़ के आए हैं दोनों जने, अब मैं इनको पीटने के लिए आई हूँ ना तो ये यहाँ पे गेट बंद कर दिए हैं। गेट बंद कर दिया दोनों जनों ने और ये देखो एक जना तो लेटरिन में घुस गया और एक जना बाथरूम में है।
फटाफट बाहर आ जाओ जल्दी से। जल्दी बाहर आ जाओ।
तो एक जना मतलब इधर नीचे की साइड है और ये अभी यहाँ पे शौर्य नहा के आया है।
सो गाइस ये गर्मियों की छुट्टियाँ क्या आ जाती हैं, इन बच्चों ने इतना परेशान कर रखा है, ना तो लेटने देते हैं और पूरा दिन ये आतंक मचाते हैं।
मान लग रहा हूँ।
भगवान ही पता नहीं ये छुट्टियाँ क्यों पड़ती हैं। पूरे कमरे का हाल देखो क्या कर रखा है। सारी चदरें वदरें सब बिखेर के रख रखी हैं, ये देखो।
मम्मी आ जाओ।
सही में मेरे को तो कभी कभी इतनी गुस्सा आती है कि इनको पकड़ के मैं अच्छे से धुन दूँ। दोनों जनों को पीटूँगी ढंग से, इतना ध्यान रखना।
सॉरी
बता रही हूँ मैं, दोनों जने पिटोगे, दोनों जने।
पीछे हो जा पीछे।
तूने इसके ऊपर पानी क्यों डाला?
मैंने सुबह यहाँ सब कुछ सही करा थी अभी सारा बिगड़ गया वहाँ सोफा पूरा बिगड़ा।
क्यों भाई? तूने ये सारे ये पूरे में पूरे घर को ही तूने तहस नहस कर रखा है, क्यों करा है?
मम्मी मेरी बात मेरी मेरी मैंने नहीं तहस नहस करा मेरी बात सुनो पहले मेरी बात सुनो।
फिर किसने किया है? हाँ।
देखो इसने निकाला था वो किताब। इसने किया तहस नहस मैंने किया मेरे को तो पता भी नहीं थी किताबें कहाँ रखी हैं।
ये पूरे कमरे का क्या हाल कर रखा है ये?
और एक बात और वो तो बिल्कुल सही है।
क्या सही है?
सही अभी।
ये पूरे पूरे यहाँ का क्या हाल कर रखा है ये देख, ये कपड़े इधर ये सब फैला रखा है, क्यों कर रखा है ये?
वो तो सारा सही है। मैंने थोड़ी ना बुलाया आप उसने पानी डाले कपड़े में सॉरी मैंने कुछ नहीं करा मेरे पे नाम नहीं आना चाहिए झूठा।
फिर किसने फैलाया है? ना तो तुमने एक मिनट के लिए सोने दिया और ना ही पढ़ना ना लिखना।
मैं
सो गाइज़ इनको डांट लगाने के बाद फिर मैंने पूरा कमरा और जो कपड़े वगैरह इन्होंने फैलाए थे, इन दोनों लोगों को ही मैंने इनका काम दिया। तो <laughs> दोनों आपस में लड़ भी रहे थे, एक दूसरे के बिना रहते भी नहीं है और उसके बाद इनमें दो दो मिनट में लड़ाई हो जाती है और काम भी ये हँसते हँसते कर रहे हैं। मतलब इन पर डांट का मार का कोई असर थोड़ी ना होता है। अब बताना प्लीज़ आप लोगों के घर में भी बच्चे ऐसे ही करते हैं या बस मेरे ही बच्चे ऐसे हैं? और उसके बाद इनको डांट वाट लगाने के बाद फिर मैं गई मार्केट, क्योंकि आज मार्केट से मुझे थोड़ा बहुत सामान लाना था। मुझे लानी थी भगवान जी के लिए ये आरती की थाली और उनके लिए बर्तन। उनके एक जोड़ी बर्तन है तो लेकिन बच्चे ना पूजा पाठ करते हैं ना तो जूठे ही बर्तन रख देते हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि एक जोड़ी बर्तन अगर जूठे हो जाते हैं तो दूसरे बर्तन रख दिया करेंगे। और सौर्य के लिए अंडरवियर बनियान लेके आई थी, पानी की बॉटल लेके आई थी, गर्मी फ्रिज की पानी की बॉटल लेके आई और भगवान जी के लिए आरती की थाली और उनके लिए न्यू बर्तन लेके आई थी। सो आप लोगों को कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो अभी यहाँ पे मैं काट रही हूँ तरबूज सॉरी गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो इस टाइम पे ना ये लिक्विड जो लिक्विड से फल होते हैं ना वो आप लोगों को खाते रहने चाहिए। तो मम्मी ने यहाँ तरबूज लिया था तो अभी काट के मैं तरबूज मम्मी के लिए भिजवा रही थी दुकान पे और कट करके रख दूँगी तो बच्चे भी खा लेंगे। कटा हुआ रखा रहता है ना तो घर में सभी लोग खा लेते हैं और अगर ऐसे ही रखा रहेगा ना तो ऐसे ही रखा रहता है वो।
और यहाँ पे मैं नई बोतल लेके आई थी ना तो इनको पहले मैं अच्छे से पानी से धो लूँगी, उसके बाद मैं सारा मतलब सारी बोतलों को भर के रख दूँगी। मैं परी वैसे भर देती है बोतलें, लेकिन मैंने कहा लाओ अभी पहले मैं इनको अच्छे से धो लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सर्फ डाल लिया था इसमें पानी बाल्टी में। तो बस उनको ऐसे हल्के फुल्के सर्फ से धोऊँगी, ज़्यादा मतलब अंदर सर्फ वगैरह नहीं डालूँगी। तो आप लोगों को आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मैं कल आप लोगों के लिए एक नया ब्लॉग ज़रूर लेके आऊँगी जिससे, जिसमें मैं आप लोगों के बहुत सारे सवालों के जवाब दूँगी। मुझे पता है कि मेरे पास इतने सारे डीएम आ रखे हैं, आप लोगों ने मुझे यूट्यूब पर भी काफ़ी सारे कमेंट्स कर रखे हैं कि रिया ब्लॉग क्यों नहीं डाल रही हो, परी का रिजल्ट कैसा आया है। तो मैं आप लोगों के साथ कल एक प्रॉपर ब्लॉग शेयर करूँगी, तब मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बताऊँगी कि मैं ब्लॉग क्यों नहीं डाल रही थी। तो अगर आप लोगों को आज का ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, take care, love you all. और मुझे फुल सपोर्ट पहले की तरह करिए, मैं कोशिश करूँगी कि रोज़ रोज़ रोज़ाना व्लॉग डालूँ। और मेरी आदत ना व्लॉग डालने की छूट सी ही गई थी, पता नहीं कुछ है ना, मैं मतलब मैं आप लोगों को बताऊँगी कल के क्या था जिसकी वजह से मैं व्लॉग नहीं डाली थी।
ला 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 ला।
थोड़ा सा ना मैं बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब सी भी चल रही उस टाइम, पता नहीं मेरे माइंड में क्या क्या चीज़ें चलती रहती हैं। वही है ना, हम कितना भी टेंशन ना ले लेकिन फिर भी ना हमारी जो लाइफ की टेंशन है ना वो हमें होती ही रहती है, वो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में चीज़ें चलती ही रहती हैं। तो बस चलिए।